नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। Anti paper leak kanoon अब लागू कर दिया गया है। सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करके इसे पूरे तरीके से लागू कर दिया है। ये बिल पहले ही पास हो चुका था इस साल की शुरुआत में, लेकिन अब नोटिफिकेशन जारी करके इसे लागू भी कर दिया गया है। आज आधी रात से इसे लागू कर दिया जाएगा और लागू माना जाएगा। ये anti paper leak kanoon क्या है, इससे क्या चीजें सुधरेंगी, सुधरेंगी भी कि नहीं सुधरेंगी, किस स्तर से सुधरेंगी, क्या कुछ कड़े कानून इसमें प्रावधान है, ये सब हम लोग देखेंगे आज की इस वीडियो में। साथ ही साथ चर्चा करेंगे कि paper leak को और किस किस तरीके से, मतलब इसमें समस्याएं क्या है और किस किस तरीके से इसका निस्तारण किया जा सकता है। आप लोग का भी मैं ओपिनियन लेना चाहूंगा इस मुद्दे पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे आज के टाइम पर कि anti paper leak जो है ये आज से टेक इफेक्ट हो जाएगा, आज मध्यरात्रि से इसे लागू माना जाएगा। पिछले दिनों में आपने देखा NEET paper leak को लेकर के लगातार विवाद चल रहे हैं। NEET paper leak को लेकर स्टूडेंट लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इसमें दिन प्रतिदिन नए नए खुलासे भी होते जा रहे हैं। नीट एग्जाम के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन ले लो, तब आगे बढ़ेंगे तो ज्यादा से बेस अच्छे से तैयार हो पाएगा। नीट एग्जाम स्कैम है क्या? एक्चुअली में नीट एग्जाम दोस्तों मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए स्टूडेंट इंटर के बाद इसकी तैयारी करते हैं एक एंट्रेंस एग्जाम की और उसको क्वालिफाई करके मेडिकल में दाखिला लेते हैं, एम्स वगैरह उनको मिलता है। जो बच्चा अगर सरकारी नीट मतलब इसमें वैकेंसी निकाल लेता है, अच्छी रैंक ला लेता है, उनको सरकारी कॉलेज मिल जाता है, एम्स वगैरह मिल जाता है। जो ऐसे अच्छे रैंक नहीं ला पाता है उनको प्राइवेट में एडमिशन लेना होता है और वहाँ करोड़ों करोड़ों की फीस देनी होती है। तो ऐसे में गवर्नमेंट सीट पाना एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क होता है और इंटर के बाद जो स्टूडेंट इसकी तैयारी कर रहे होते हैं वो जब परीक्षा में देते हैं तो पूरा जान लगा देते हैं। इस बार क्या हुआ, आज तक के नीट के एग्जाम आज तक जब भी हुआ था 720 का पूर्णांक इसका होता है। केवल छह बार ऐसा हुआ था कि 720 में 720 नंबर आए हुए हैं, मतलब जब से चल रहा है आज तक के, मतलब कि कैलकुलेशन में छह बार ही ऐसा हुआ है 720 में 720 आए हों। लेकिन सिर्फ इसी बार में ऐसा ही हो गया 2024 के एग्जाम के रिजल्ट में कि 720 में 720 मार्क्स जो है एक दो चार पांच दस नहीं 67 स्टूडेंट्स के आ गए, सड़सठ स्टूडेंट के 720 में 720 मार्क्स आ गए। और हद तो तब हुई कि मतलब आप साठ, चलो ठीक है टॉप रैंक पर सब आ गए, हद तो ये हुई कि सभी कोचिंग वाले जिनके जिनके स्टूडेंट आए थे वो नंबर वन रैंक लेकर के पोस्टर छपवाना शुरू कर दिए। आप सोचोगे कि सर ये सड़सठ अगर टॉप आ गए या फर्स्ट रैंक पा गए तो इसमें दिक्कत क्या है भाई, सड़सठ के लिए तो बल्ले बल्ले हो गए। दिक्कत आप समझिए, मान लीजिए कोई एक स्टूडेंट है वो टॉपर है, उसकी एक रैंक आई है, 720 के ऊपर तो पा नहीं सकते, वो चाहता है कि एम्स दिल्ली को चुने, लेकिन एम्स दिल्ली में सीटें हैं केवल 50 और एक मान लो जो फर्स्ट रैंक आया हुआ है सड़सठ लोगों का फर्स्ट रैंक आया हुआ है, तो ऐसे में सत्रह लोग फिर भी बच गए जो एम्स दिल्ली नहीं पाएंगे। फर्स्ट रैंक लाने के बावजूद भी एम्स दिल्ली नहीं पाएंगे वो, ठीक है। तो ये दिक्कत चल रही, तो इसको लेकर के आ, मतलब कि अभी भी विवाद जारी है, बहुत सारी चीजें चल रही हैं, इसको अलग से किसी वीडियो में समझाऊंगा। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे Anti Paper Leak मामला क्या है, क्योंकि paper leak इसमें हुआ है और लगातार खुलासे हो रहे हैं नीट एग्जाम में। अभी इसका थोड़ा सा रुक जाते हैं, पूरा रिपोर्ट आ जाने देते हैं कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या, क्योंकि बहुत सारे लिंक मिल रहे हैं। बिहार एपिसेंटर बना हुआ है फिलहाल लीक का, झारखंड से भी तार जोड़ते मिल रहे हैं, गुजरात से मिल रहे हैं, हरियाणा से भी तार जोड़ते हुए मिल रहे हैं। Anti Paper Leak ये कानून फरवरी में ही आ गया था, ये बिल आया था और बिल को पास किया गया संसद में और उसके बाद ये कानून बन गया था, एक्ट बन गया था, लेकिन ये लागू अभी तक नहीं हुआ था। जब धर्मेंद्र प्रधान जी से पूछा गया, शिक्षा मंत्री से, कि भाई जब Anti Paper Leak का कानून आप लोग बनाए हुए हो तो उसको लागू क्यों नहीं कर रहे हो, एंटी और paper leak हो हुए जा रहे हैं दिन प्रतिदिन। एक रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों पिछले पांच सालों में इकतालीस paper leak हुए हैं। अब इस इकतालीस paper leak में करोड़ों विद्यार्थियों का समय बर्बाद हुआ है, पैसा बर्बाद हुआ है, इच्छाएं, उत्साह, उम्मीदें बर्बाद हुई हैं। और ऐसे में बहुत सारे लोग जो हैं पंद्रह लाख देकर, बीस लाख देकर, पच्चीस लाख देकर, तीस लाख देकर के जॉब भी ले लिए हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अमीर बच्चे हैं, ठीक है। गरीब जो है, जो मेहनत करता है बच्चा, स्टूडेंट तैयारी करता है, वो जब एग्जाम में बैठता है पूरी उम्मीद के साथ कि भाई ये हो जाएगा तो इसके बाद फिर जॉब लग जाएगी, तो ये करेंगे वो करेंगे, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन पता लगता है कि भाई paper पहले से ही आउट है, paper leak है, जो पैसा दे करके पैसा paper पहले से खरीद लिया है वो नौकरी पा जाएगा, जो रियल होगा, जो जिसे चाहिए होगा वो नहीं पाएगा। नीट वाले में तो सबसे और बड़ी बुरी बात है भाई, एक प्रकार से अगर मान लो किसी में अगर आप जॉब पा जाते हो, कोई पुलिस का, लेखपाल का, कहीं पर भी, हालांकि कोई भी paper leak का सपोर्ट नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन एक बार के लिए अगर मान लो पुलिस हो या किसी में अगर पा गया भी मान लो जॉब इधर उधर पैसा दे करके, उसको उसमें कम बुरा लगेगा। लेकिन सबसे ज्यादा बुरा देखो नीट एग्जाम का paper leak होने पर क्या है पता है, अगर इसमें कोई ऐसा जो बिना पढ़ा लिखा हो, जिसको नॉलेज ना हो, वो जाएगा नीट पे एडमिशन लेगा, वो डॉक्टर बनेगा, तो वो क्या करेगा, वो इलाज करेगा। और कैसा इलाज करेगा, जिस प्रकार से वो पैसा लेकर के यहाँ पर एडमिशन लिया है उसी प्रकार से पैसा ले दे करके वो आ, हमेशा बार बार ऑपरेशन करेगा, बात बात पर ऑपरेशन करेगा, कभी कैंची छोड़ेगा छोड़ेगा पेट में, कभी छुरा छोड़ेगा पेट में, है ना। तो ये मेडिकल वाले में तो और ज्यादा खतरनाक है, समझ लो नीट वाले एग्जाम में। अब ये नोटिफिकेशन क्या कहता है इसको हम लोग देखते हैं, जो ये कानून है ये क्या कहता है। दोस्तों, public examinations prevention of unfair means, मतलब पब्लिक एग्जामिनेशन में जो अनफेयर मीन्स होते हैं, अनफेयर प्रैक्टिसेस होते हैं, उनको रोकने के लिए, ये प्रिवेंशन करने के लिए ये बिल है 2024 का। ये बिल अब एक्ट बन चुका है, फरवरी में ही इसे मतलब कि एक्ट बना दिया गया था। यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी हुआ। देखो भारत का राजपत्र जो है, ये नोटिफिकेशन जो है जब ये जारी किया जाता है तो मतलब ये लागू कर दिया गया। इसको भी मैं आपको पढ़ के दिखाऊंगा। इसमें लिखा क्या गया है, इसमें लिखा गया है केंद्रीय सरकार लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024 2024 की एक की धारा एक की उपधारा दो द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए 21 जून 2024 को अधिनियम का उपबंध ये इसके बाद से लागू हो जाएंगे। मतलब ये 21 जून से इफेक्टिव माने जाएंगे। ये नोटिफिकेशन जारी करके वो वाला अधिनियम मतलब लागू मान लिया जाएगा। तो अब से जो भी परीक्षाएं होंगी उस पर होगा। धर्मेंद्र प्रधान जी से जब ये पूछा गया कि भाई इतने दिन से कानून लाए हुए हो आप लोग, आप इससे पहले भी शिक्षा मंत्री थे, अभी नई कैबिनेट में भी शिक्षा मंत्री बने हो, तो लागू क्यों नहीं कर रहे हो? तब इन्होंने आनन फानन में अगले ही दिन नोटिफिकेशन जारी करवा दिया और ये लागू हो गया। अच्छा जी, अब इसको देखो डिटेल में है क्या इसमें। इसमें ये कहा गया था कि अगर मान लो कोई paper leak का आरोपी है तो उसे तीन से पांच साल तक की सजा हो सकती है और दस लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। अगर कोई छोटा और आरोपी है, कोई वैसे ही पाता है और दो चार दस लोगों को शेयर करता है तब। लेकिन अगर कोई पुराना अपराधी है, इस मामले में सेम मामले में पहले भी वो लिप्त पाया गया है और आगे वो या फिर ऑर्गेनाइज तरीके से पूरा पूरा रैकेट चला रहा है paper leak का, कई सारे paper करा रहे हैं, लीक करा रहे हैं। अभी आप देखो कुछ लोग ऐसे भी पकड़े गए हैं जिनके तार यूपी पुलिस में या राजस्थान पुलिस में, मतलब अलग-अलग राज्यों की भी परीक्षाओं में उनका लिंक मिला हुआ है, वो paper leak करवाए हुए हैं। और कुछ लोग तो ऐसे भी हैं वो जेल में बंद हैं, लेकिन उनका उनका जो काम काम काज है वो अभी भी चल रहा है paper leak करवाने का। तो ऐसे लोगों को एक करोड़ रुपए तक का भारी भरकम जुर्माना दे सकता है, दिया जा सकता है और दस साल तक की सजा हो सकती है। ये प्रावधान किए गए हैं इस कानून के तहत। अब इसके तहत कौन-कौन सी परीक्षाएं शामिल हैं? तो इसमें दोस्तों UPSC की परीक्षा जो आईएएस वगैरह एग्जाम भी कराती है, एसएससी की परीक्षाएं, एसएससी बहुत सारे एग्जाम कराता है, आप जानते हो, सीपीओ से लेकर सीपीओ एसआई से लेकर सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, जीडी, बहुत सारी परीक्षाएं कराता है। रेलवे, रेलवे भी बहुत सारे एग्जाम्स कराता है, एनटीपीसी, उसके बाद फिर कई सारे लेवल इसके होते हैं, लेवल वन से लेकर लेवल सिक्स तक। उसके अलावा आरपीएफ का हो गया, लोको पायलट का हो गया, जेई का हो गया, ये सब स्टेशन मास्टर, ये सभी के एग्जाम्स रेलवे में होते हैं। बैंकिंग की बहुत सारी परीक्षाएं होती हैं, आईबीपीएस वगैरह, पीओ वगैरह में। और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी एनटीए, जिस पर अभी आरोप लगे हैं, जो नीट, यूजीसी नेट, इन सब की परीक्षाएं आयोजित कराता है और भी बहुत सारी परीक्षाएं कराता है। ऐसे सभी परीक्षाएं इसके तहत दायरे में आएंगी और भी परीक्षाएं इसके दायरे में लाई जाएंगी। कंप्यूटर आधारित अगर टेस्ट होंगी तो उसको भी इसके तहत लाए जाएंगे। और अगर मान लो कि कंप्यूटर लेवल के मतलब कंप्यूटर से सीबीटी मोड में paper है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, तो उसके लिए हाई लेवल का नेशनल टेक्निकल कमेटी भी बनाने की इसमें बात हुई है।
इसके अलावा सिक्योरिटी के लिए, इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस के लिए, इन सब की भी बात की गई है इस बिल में। और आरोपी के प्रॉपर्टी को कुर्क करने की भी बात की गई है, मतलब बुलडोजर भी चल सकता है। तो ये इस बिल में ये कानून है, मतलब इस कानून में ये बातें कही गई हैं, प्रावधान है। अब ये लागू हो जाएगा तो इसके बाद से चीजें बनेंगी। अब यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन कि क्या ये नियम कानून लागू होने के बाद भी इस पर कंट्रोल हो पाएगा? क्योंकि बहुत सारे देखो अभी जो लिंक मिल रहे हैं, जैसे बिहार की बात करें तो बहुत दुखद वाली बात मिल रही है, दे, बातें देखने को मिल रही है कि इसमें डिप्टी सीएम के पीए हुआ या फिर मतलब बड़े बड़े लेवल के अधिकारी इसमें संलिप्त पाए जा रहे हैं, उनके लिंक मिल रहे हैं। हालांकि अभी कोई चीज जो है पूरा डिसीजन नहीं आया हुआ है, अभी तो मामला चल रहा है, जांच चल रहा है, जांच होने के बाद ही पता लगेगा। लेकिन फिर भी ये एक अंदाजा लगाया जा सक रहा है कि कितने लेवल के, कितने हाई लेवल पर ये चीजें चल रहा है, इतना बड़ा ये रैकेट है। तो क्या इस पर ये लगाम लग पाएगा? क्योंकि जो कानून बनाए हुए हैं अगर वही लोग जो है अगर ये करवाएंगे तो कहीं ना कहीं लूप होल ढूंढ ही लेंगे, किस प्रकार से बचना है, कैसे बचना है, क्या करना है। अब इसको लेकर के लगातार तो संशय तो बना हुआ है कि किस प्रकार से ये कंट्रोल में आएगा कि नहीं आएगा। दूसरी बात, ये जो 10 लाख तक का, 5 लाख तक का जुर्माना लगा रहे हैं, ये सब भाई <laughs> ये लोग एक ही स्टूडेंट से 30-40 लाख रुपए ले लेते हैं, तो वो बड़े आराम से चाहे 1 करोड़ लगाओ जुर्माना, चाहे जितना लगाओ जुर्माना भर देंगे आराम से। इनको कम से कम 10 करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाना चाहिए था। दूसरी बात, इस बार के इलेक्शन के बाद प्रेशर में तो आई ही है गवर्नमेंट, जब प्रेशर में आई है तो कहीं ना कहीं इसके प्रति वो उसको भी अपना मतलब कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, नहीं करेगी तो फिर अगली बार तो फिर और ज़्यादा प्रेशर बढ़ ही सकता है, हो सकता है सत्ता से भी हट जाए। तो ऐसे में ठोस कानून तो लाने पड़ेंगे, इसको सख्ती से लागू भी करने होंगे। आपकी क्या राय है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, आप लोग अगर रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और साइंस की ई बुक की तलाश में हो, साइंस की मटेरियल की तलाश में हो, तो आपके लिए एक बेहतरीन ई बुक तैयार की गई है MJT education के द्वारा। तो इस ई बुक को आप ले सकते हो। 1100 प्लस क्वेश्चन हैं इसमें। इसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर का सॉल्व करोगे तभी आपको आइडिया लग पाएगा कि आपकी तैयारी किस लेवल पे है, ठीक है ना। जनरल छोटा मोटा किताब पढ़कर, नॉर्मल किताब पढ़कर आपको आपके अंदर तो कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ यार इस चैप्टर को हमने पढ़ लिया है। लेकिन जब आप देखोगे एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करने से आपका सॉल्व हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, तभी आपको समझ में आएगा कि आपकी तैयारी का लेवल क्या चल रहा है अभी। तो बिना प्रीवियस ईयर को देखे, बिना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व किए अगर जा रहे हो एग्जाम में बैठने, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, ठीक है। दूसरी बात ये प्रश्नोत्तर माध्यम में है, लास्ट में वन लाइनर भी दिया गया है क्विक रिविजन के लिए, और एक्सप्लेनेशन भी दिए गए हैं, जहां पर फिगर्स की जरूरत है फिगर्स हैं, जहां पर न्यूमेरिकल्स की जरूरत है वहां न्यूमेरिकल्स दिए गए हैं। तो ये ई बुक आप मात्र 75 रेट्स में ले सकते हो आज के लिए। कल से इसका प्राइस बढ़ करके 99 हो जाएगा संडे के बाद से। तो आप लोग लोग जो है अगर फायदा उठाना चाहते हो तो इस ई बुक को ले सकते हो। कैसे लेना है तो आपको इसके लिए व्हाट्सएप करना होगा इस नंबर पर। यहाँ पर मैं बड़े बड़े अक्षरों में लिख दे रहा हूँ, seven two three five nine three nine four six seven. इस पर व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप करने पर आपको क्यूआर कोड भेजा जाएगा और उसी क्यूआर कोड पर पेमेंट करने पर आपको ये ई बुक व्हाट्सएप पर ही भेज दी जाएगी। तो आप ये ई बुक प्रिंट आउट कराना चाहो अगर तो प्रिंट आउट भी करा सकते हो, क्योंकि ए फोर साइज में अवेलेबल है, और वैसे ही पढ़ना चाहो तो वैसे भी पढ़ सकते हो। Thank you so much for the video. मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।